Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम बनाएंगे mangoshake और लस्सी, वो भी बिना चीनी और आइसक्रीम यूज़ किए, और हमारी ये बहुत ही क्रीमी बनने वाली है। तो चलिए हम देखते हैं इसको। इसके लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ ये मैंगो, मीडियम साइज़ के मैंगो। ये केसर मैंगो है। केसर मैंगो बहुत ही मीठा होता है, तो हम इसको यूज़ करेंगे। आप भी कोई मीठा ही आम यूज़ करें तो आपको नेचुरली स्वीटनेस मिल जाएगा उसमें और आपको चीनी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप सिंदूरा, बादामी, केसर, ये सब टाइप का आम जो है यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए मैं यहाँ पर आम को काट ले रही हूँ अच्छी तरह से। सभी आम को अच्छी तरह से हम काट लेंगे और निकाल लेंगे एक बर्तन में। देखिए हमारे आम जो है कट चुकी है। अब हम इसको एक मीडियम साइज वाले जो मिक्सी जार होते हैं उसमें ले रही हूँ और इसको हम अभी बिना किसी चीज़ को डाले हम ऐसे ही पीस लेंगे एक बार। तो इसमें छोटे-छोटे टुकड़ों में ये कट जाती है, अच्छी तरह से पिसती नहीं है। अभी हम इसमें डालेंगे दूध। तो अभी मैं हाफ मिल्क डाल रही हूँ, दो सौ ग्राम, दो सौ मिलीलीटर अभी डाल रही हूँ। और हम फिर दूसरी इसको पीस लेते हैं और फिर हम अब, अब एक बार पीस चुकी है। अभी हम फिर दूसरी बार अब दो सौ दो सौ एम एल फिर से हम डालेंगे मिल्क, मतलब टोटल आधा लीटर के आसपास हमने यूज़ किया है मिल्क इसमें। और अभी हम इसको फिर से पीस लेंगे, तो इससे ये हमारी क्रीमी बनेगी। और आप दो बार दो बार करके डालें, नहीं तो ये छोटे-छोटे आम के टुकड़े रह जाते हैं। तो दो बार करके डालने से ये बहुत ही अच्छी तरह से पिस जाती है, सॉफ्ट हो जाती है। तो देखिए हमारी जो है mangoshake रेडी हो गई है। हमने इसमें कुछ भी चीनी वगैरह कुछ भी नहीं डाला है, क्रीम आइसक्रीम, और फिर भी ये बहुत ही क्रीमी बनकर आता है। बस आपको एक मीठा आम चुनना है जो कि नेचुरली मीठा हो, स्वीट हो। और इसके जो गुठली में थोड़े से आम बच गए थे उसको मैं इस तरह से निकाल ली और थोड़े उसको चम्मच से ऐसे पीस कर और थोड़े से ऐसे डेकोरेशन के लिए इसमें ग्लास में लगा दे रही हूँ, जिससे कि देखने में सुंदर लगेगा। और बस हमारा तैयार हो चुका है। हम निकाल लेते हैं इसको। देखिए कितनी क्रीमी दिख रही है ना। हमने कुछ भी ऐड नहीं किया है, ये ऐसे ही नॉर्म नेचुरली मीठा भी हो चुका है और हमारा स्वीट भी हो चुका है और क्रीमी भी। अभी मैं उसमें कुछ चिया सीड ऐड कर रही हूँ और थोड़े से किशमिश डाल रही हूँ। किशमिश से अगर आपको बीच बीच में थोड़ा जो मिठास है किशमिश की आती रहेगी तो आपको उससे भी थोड़ी जो फीकी नहीं लगेगी। और हम ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दे रहे हैं फिर, और थोड़े से हम कटे हुए आम भी इसमें डाल देंगे डेकोरेशन के लिए। तो इस तरह से आप भी बनाएं बिना क्रीम और आइसक्रीम, व्हिप क्रीम ये सब कुछ भी यूज़ ना करें, अनहेल्दी होता है ज़्यादा, वो सब नहीं खाना चाहिए हमें। इस तरह से आप अगर डेली भी बना के खाओगे तो कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए हमारी जो है mangoshake कितनी लजीज दिख रही है ना। तो आप भी बनाएं और खाएं और ट्राई करें एक बार। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। हमारे चैनल को लाइक Share एंड Subscribe करें। देखिए कितनी अच्छी दिख रही है ना, बहुत ही टेस्टी है, सच में बता रही हूँ, आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। अभी मैं आपके साथ एक मैं लस्सी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो उसके लिए मैं यहाँ पर ये आम ले रही हूँ, ये सिंदूरा आम है, देख रहे हैं ना कितनी अच्छी दिख रही है, ये बहुत ही मीठी होती है। तो इससे ही हम सिंदूरा आम या फिर हम केसर इससे ही ज़्यादा बनाते हैं mangoshake और लस्सी ये सब, तो वो हमें चीनी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो नेचुरली मीठी हो जाती है। तो इस तरह से मैंने आम को छील लिया अच्छी तरह से और इसको हम काट लेंगे एक बर्तन में फिर से। इसके लिए भी मैं मीडियम साइज वाले मिक्सी जार यूज़ कर रही हूँ, छोटे वाले में नहीं यूज़ बनाना है, मीडियम साइज वाले में कर रही हूँ मैं। मैंने सबको काट कर इस तरह से डाल दिया। इसको भी मैं एक बार पीस लेती हूँ। इस तरह से पीसने के बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी वन कप जितना दही है। ये लो फैट दही है, हमने घर में ही जमा कर रखी हुई थी, वो वाली लो फैट दही है। और एक इलायची के दाने और थोड़े से दालचीनी के टुकड़े डाल रही हूँ, अच्छी खुशबू आने के लिए और टेस्ट भी आएगी। तो ये देखिए हमारी जो है इस तरह से पीस कर तैयार हो गई है। अब ये थोड़ी थिक थी तो मैं इसमें दो तीन चम्मच जितना दूध डाल दे रही हूँ थोड़ा सा, ताकि थोड़ा ज़्यादा थोड़ा पतला हो जाए, क्योंकि बहुत ही मोटा था वो। तो अभी हमारी जो लस्सी है तैयार हो चुकी है, क्रीमी लस्सी। अभी मैं इसको एक ग्लास में निकाल लेती हूँ इस तरह से, और इसमें फिर मैं डाल दूँगी थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स और मैंगो कटे हुए आम।
तो देखिए कितनी बढ़िया दिख रही है ना हमारी लस्सी। हमने इसमें भी कुछ भी कोई भी क्रीम मलाई कुछ भी यूज़ नहीं किया है। ये बहुत ही टेस्टी खुद में ही बन गया है। तो आप भी एक बार ट्राई करें और हेल्दी बनाकर आप भी पिएँ और Like, Share and Subscribe करें। Thanks for watching. Bye.